Welcome to I A S point. So आप लोगों का पार्ट वन में हम लोगों ने बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इसके पढ़ लिए थे, आज हम इसे आगे डिस्कस करेंगे। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला आप देख रहे होंगे डॉक्टर गैलन के अनुसार रोमन शहरों का ग्रामीण क्षेत्रों के साथ बर्ताव। तो ये हमने कई सारे चैप्टर्स में पढ़ा है कि जो रोमन शहर थे उनका ग्रामीण क्षेत्रों के साथ व्यापार जो था वो बहुत बहुत ही अच्छा नहीं था, मतलब उनका बिहेवियर उतना अच्छा नहीं था, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है वो खुद को बहुत अच्छा समझते थे, एजुकेटेड समझते थे और उन लोगों को उतना अच्छा नहीं समझते थे। इसीलिए वे मतलब पहले क्या करते थे कि सब कुछ खा पी लेते थे, जो भी प्रकार की जौ, सेम, दालों का काफ़ी बड़ा हिस्सा शहरी लोग जो थे वो ले जाते थे। उसके बाद कई प्रकार की दालें किसानों के लिए बची रह गई। सर्दियों के लिए जो कुछ भी बचा था उसे खा पी कर ख़त्म कर देने के पश्चात देहाती लोगों को बसंत ऋतु में अस्वास्थ्यकर खादों पर निर्भर रहना पड़ता। तो इसके बारे में हमने डिस्कस किया था कि उन्हें उतनी मतलब नॉलेज तो थी नहीं उन्हें उतनी ज़्यादा, तो उन्हें सेविंग्स का नहीं पता था। तो क्या करते थे, सब कुछ जो है अभी प्रेजेंट में ही जी लेते थे एंड then उसके बाद उनके खाना और उनका भंडार जल्दी ही ख़त्म हो जाता था। तो फिर उन्हें अस्वास्थ्यकर चीज़ों के ऊपर निर्भर रहना पड़ता था, यानी वैसा भोजन जो स्वास्थ्य के लिए अच्छा बिल्कुल भी नहीं था। तीसरी शताब्दी का संकट। यदि पहली और दूसरी शताब्दियां जो थीं उनमें शांति, समृद्धि एवं विस्तार था, परंतु तीसरी शताब्दी में आंतरिक तनाव के कई बड़े संकट आए थे। तीन भाषाओं में खुद एक प्रसिद्ध शिलालेख में इराक के शासन शापूर प्रथम ने दावा किया था कि उसने साठ हज़ार रोमन सेना का सफाया कर दिया है और रोम साम्राज्य की पूर्वी राजधानी एंटीऑक पे कब्जा कर लिया है। इस बीच कई जर्मन मूल की जनजातियां अथवा राज्य समुदाय ने राइन तथा डैन्यूब नदी की सीमाओं की ओर बढ़ाना शुरू कर दिया और दो सौ तैंतीस से दो सौ अस्सी तक की समूची अवधि में उन प्रांतों की पूरी सीमा पर बार बार आक्रमण हुए जो काला सागर से लेकर आल्प्स और दक्षिणी जर्मनी तक फैले हुए थे। रोमवासियों को डैन्यूब के आगे का क्षेत्र छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा। इस काल के सम्राट उन लोगों के विरुद्ध लगातार युद्ध करते रहे जिन्हें रोमवासी विदेशी बार्बर बारबेरियन कहा करते थे। तीसरी शताब्दी में थोड़े थोड़े अंतर से अनेक सम्राट सत्तासीन हुए, जो इस तथ्य का स्पष्ट सूचक है कि इसमें बेहद तनाव की स्थिति बनी थी। यदि मान लीजिए किसी किसी साल में कहा जाए कि इस साल में प्रधानमंत्री या सी एम के चुनाव दो या तीन बार करवाने पड़े, तो ऑब्वियस सी बात है कुछ तो गलत रहा होगा, कुछ तो कमी रही होगी, तो आपसी तनाव भी तो कितना बढ़ा होगा। तो बिल्कुल इसी तरीके से हमें जो भी सूचियाँ और इन्फॉर्मेशन है उससे पता चलता है कि उस टाइम पे बहुत तनाव की स्थिति थी। कई बार राजा जो थे वो सत्तासीन हुए थे और काफ़ी ज़्यादा युद्ध भी उस टाइम पे हुआ था।
साक्षरता एवं संस्कृति। तो रोमन समाज की अपेक्षाकृत अधिक आधुनिक विशेषताओं में से एक विशेषता ये भी थी कि उन दिनों एकल परिवार यानी कि न्यूक्लियर फैमिली का व्यापक रूप से चलन था। वयस्क पुत्र अपने पिता परिवार के साथ नहीं रहते थे और वयस्क भाई बहुत कम साझे परिवार में रहते थे। दूसरी ओर दासों को परिवार में सम्मिलित किया जाता था क्योंकि रोमवासियों के लिए परिवार की यही अवधारणा थी। सामान्यतः गणतंत्र के परवर्ती काल तक विवाह का रूप ऐसा था कि पत, जो पत्नी थी वो अपने पति को अपनी संपत्ति हस्तांतरित नहीं किया करती थी, किंतु अपने पैतृक परिवार में से वह अपने पूरे अधिकार बनाए रखती थी। महिला का दहेज वैवाहिक अवधि के दौरान उसके पति के पास चला जाता था, किंतु महिला अपने पति की पिता की मुख्य उत्तराधिकारी बनी रहती थी और अपने पिता की मृत्यु होने पर उसकी संपत्ति के स्वतंत्र मालिक वही होती थी। इस प्रकार रोम में महिलाओं को संपत्ति के स्वामित्व व संचालन में व्यापक कानूनी अधिकार प्राप्त थे तथा तलाक देना अपेक्षाकृत आसान था और इसके लिए पति अथवा पत्नी द्वारा केवल विवाह भंग करने के इरादे की सूचना देना ही काफ़ी था। उस टाइम पे इतने ज़्यादा लॉज एंड रेगुलेशंस नहीं थे। उस टाइम पे अगर दोनों डिवोर्स लेना चाहते थे तो वो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता था। आगे साक्षरता की स्थिति क्या थी? ये निश्चित है कि काम चलाऊं साक्षरता थी, क्योंकि व्यापार करना था उन्हें तो बस उन्हें जितने की आवश्यकता थी वो उतनी ही साक्षरता यानी उतनी ही नॉलेज वो रखते थे। आर्थिक विस्तार, साम्राज्य व बंदरगाहों, खदानों, ईंटों, जैतून के तेल की फैक्ट्रियां आदि की संख्या काफ़ी अधिक थी, जिससे उसका आर्थिक आधारभूत ढांचा जो था वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत था। गेहूं, अंगूरी शराब तथा जैतून का तेल मुख्य व्यापारिक मंदे थी जिनका अधिक मात्रा में उपयोग होता था और यह मुख्यतः स्पेन, गैलिक प्रांतों, उत्तरी अफ्रीका, मिस्र तथा अपेक्षाकृत कम मात्रा में इटली से आती थी तथा जो फसलें थी ना वो सर्वोत्तम स्थितियों में उपलब्ध होती थी यहाँ पे। आगे चलते हैं। रोम क्षेत्र के अनेक हिस्से बहुत कम उन्नत अवस्था में, उदाहरणार्थ नुमीडिया के देहाती क्षेत्र में ऋतु प्रवास व्यापक पैमाने पर होता था। चरवाहे तथा अर्ध चरवाहे अपने साथ में अवन आकार की झोपड़ियाँ, जिन्हें मैपिलिया कहते थे, उठाए इधर उधर घूमते रहते थे। लेकिन जब उत्तरी अफ्रीका में रोमन जागीरों का विस्तार हुआ तो वहाँ चरगाहों की संख्या में भारी कमी आई और खानाबदोश चरवाहों की आवाजाही पहले से अधिक नियंत्रित हो गई। स्पेन में भी उत्तरी क्षेत्र बहुत कम विकसित था।
श्रमिकों पर नियंत्रण। भूमध्य सागर और निकटवर्ती क्षेत्रों में दासता की जड़ें बहुत गहरी थीं और चौथी शताब्दी में ईसाई धर्म ने राजधर्म बनने के बाद इस गुलामी की प्रथा को कोई गंभीर चुनौती नहीं दी। इसका अर्थ यह नहीं है कि रोम की अर्थव्यवस्था में अधिकांश श्रम दासों द्वारा ही किया जाता था, तथापि यह बात गणतंत्रीय काल में इटली के मामले में सही हो सकती है, लेकिन इस मामले में ये सही नहीं थी। किंतु समग्र साम्राज्य में ऐसी स्थिति नहीं थी। उन दिनों दासों को पूंजी निवेश की दर कम से कम रोम के एक लेखक ने तो जमींदारी को ऐसे संदर्भों में उन गुलामों का इस्तेमाल न करने की सलाह दी जहां फसल की कटाई के लिए उनकी बहुत बड़ी संख्या में आवश्यकता हो, जहां स्वास्थ्य को मलेरिया जैसी बीमारियों इत्यादि से नुकसान पहुंच सकता हो। ऐसे विचार दासों के प्रति सहानुभूति पर नहीं बल्कि हिसाब किताब पर आधारित हुआ करते थे। आगे चलते हैं। नियोक्ताओं का यह आम धारणा थी कि निरीक्षण यानी देखभाल के बिना कभी भी कोई काम ठीक से नहीं करवाया जा सकता। तो ये लोग निरीक्षण के लिए काफ़ी ज़्यादा और श्रम प्रबंधन पे काफ़ी ज़्यादा विचार करते थे। दास समूहों को प्रयोग की यह कहकर निंदा की कि यह उत्पादन आयोजित करने का सबसे ख़राब तरीका है, क्योंकि इस प्रकार अलग अलग समूहों में काम करने वाले दासों को आमतौर पर पैरों में जंजीर डालकर एक साथ रखा जाता था। ये तरीके काफ़ी ज़्यादा कठोर एवं क्रूर थे। सामाजिक श्रेणियाँ, आइए देखते हैं इनकी सामाजिक संरचना जो थी। इतिहासकार टेसिस ने प्रारंभिक साम्राज्य के प्रमुख सामाजिक समूहों का वर्णन इस प्रकार किया है। सेनेटर वर्ग के प्रमुख सदस्य जनता का सम्मानीय वर्ग जिनका संबंध महान घरानों से था, मतलब दो घराने ही थे, एक बहुत अमीर लोग थे और एक काफ़ी गरीब लोग थे। परवर्ती पुराकाल, इस अध्याय के अंत में हम रोमन साम्राज्य की अंतिम शताब्दियों में उसके सांस्कृतिक परिवर्तन को दृष्टिपात करेंगे। परवर्ती पुराकाल शब्द का प्रयोग रोम साम्राज्य के उद्भव, विकास और पतन के इतिहास की उस अंतिम दिलचस्प अवधि का वर्णन करने के लिए किया जाता है जो मोटे तौर पर चौथी से सातवीं शताब्दी तक फैली हुई है। इस टाइम पे सातवीं शताब्दी में इस्लाम का उदय, लेकिन राज्य के ढांचे में उतरने की महत्वपूर्ण परिवर्तन, ये परिवर्तन सम्राट डायोक्लीशियन के समय से प्रारंभ हुए थे। कॉन्ट्रेन सॉरी कॉन्टेस्टाइन ने इसमें से कुछ परिवर्तनों को पुख्ता बनाया और अपनी ओर से भी कुछ परिवर्तन किए। मुख्य रूप से मौद्रिक क्षेत्र में कुछ नए परिवर्तन। उसने सॉलिड्स नाम एक नया सिक्का चलाया जो चार दशमलव पाँच ग्राम शुद्ध सोने का बना हुआ था। यह रोमन साम्राज्य समाप्त होने के बाद भी चलता रहा।
आगे चलते हैं। धर्म प्रचारक जो धर्म प्रचारक थे वहाँ प्रचलित बहुदेववादी मत मतांतरों तथा धार्मिक रीति रिवाजों का लगातार विरोध करते रहे और ईसाई जनसाधारण की तुलना में बहु सॉरी बहुदेववाद की निंदा भी करते रहे। चौथी शताब्दी में भिन्न भिन्न धार्मिक समुदायों के बीच की सीमाएं इतनी कठोर एवं गहरी नहीं थी जितनी कि आगे चलकर ये हो गई। जनता में आम खुशहाली खासतौर पर पूर्वी भाग में अधिक थी। मतलब पूर्वी भाग के लोग जो थे वो काफ़ी ज़्यादा विकसित थे और प्रसन्न भी थे। प्रांतों में बड़े पैमाने पर आक्रमण या फिर लास्ट में, जैसे कि हमने कहा कि लास्ट में इसका पतन होना स्टार्ट हो गया। अरब देश के प्रदेश में शुरू होने वाले इस्लाम के विस्तार को ही इसकी सबसे बड़ी राजनीतिक क्रांति कहा जाता है। जब पैगंबर मोहम्मद की मृत्यु को मुश्किल से दस साल हुए, पूर्वी रोमन और ससानी दोनों देशों में बड़े बड़े भाग भीषण युद्धों के बाद अरबों के कब्जे में आ गए। किंतु हमें यह बात ध्यान में रखनी चाहिए कि उभरते हुए इस्लामी राज्य की जीतें जो एक शताब्दी बाद अंततः स्पेन, सिंध और मध्य एशिया तक फैल गईं, अरब जनजातियों को ही पराजित करने से हुई थी। अरब से शुरू होकर ये जीतें सीरियाई रेगिस्तान तथा इराक की सरहदों तक पहुंची, जिनके पश्चात मुस्लिम सेनाएं दूर दूर तक गईं, जैसा कि हम अगले विषय चार में देखेंगे इसके बारे में। तो अब आपका ये टॉपिक ख़त्म हो चुका है, ये चैप्टर एंड हो चुका है। अगर कोई क्वेश्चन हो, कोई क्यूरी हो तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। If you like the video then please like it and subscribe our channel. Thank you for watching.